तो करोल बाग का मार्केट देखने के बाद अब हम जा रहे हैं गफार मार्केट के तरफ और मैंने नाम तो बहुत सुने हैं गफार मार्केट का इन कभी मैं गफार मार्केट गया नहीं हूँ तो चलते हैं और देखते हैं एक्सप्लोर करते हैं कि गफार मार्केट कैसा है मैं करॉल बाग तो आया हूँ आजसेक दस साल पहले में करोल बाग आ चुका हूँ आए इंडिया से सफिंग भी मैंने किया है कि यान दो में कभित जाएंग work get आई हूं तो यहां पर यासे के देख पाऒई है entwic weaker नहीं तो मुझे मुझे देखने को मिला कंप खनल पर उतना बीड सा-कर नहीं था जई को दिखाता हूं तो यह दिखे है क्चिच के मिल रहा है तो दू आ mesma हम कफार मार्केट में हैं और हम लुद दीख रही है मतलब कि करोलभाक ज़िए भीन नहीं दिखे हैं लोग बोल तहीं होस्त बहुत जादा बीड होती है तो मुझे लगता है वहां पे जब मार्केट लगती है तब वहां पर ज्यदा बीड होती होगी तो यह एक्दम करॉलबाग मार्केट जैसा ही है गफार मार्केट तो इसको नाम बस है गफार मार्किट अलब कर दिया गया है ने कि एकतब करल बाक मार्किट के बाके मुझे लगा देखने में और मुझे अपता कुछ परिशेश करनी के लिए ऐसा कुछ भीनिक यहद्ध करूच करूं तो तो व्रभी तक हैं कुछ लिया नहीं हूँ और बस घूम रहा हो मार्केट यहांपर देख रहेंगों सोट मिल रहा है अगू इंदीङ परकोपन्ट कोण थे這個 के आख से कुछ लेता है लेकिन मुझे कुछ पसंद आ नहीं रहे है यहापऽ तो देखें यहाप एलेक्ट्रोनिक समान मिल रहा है यहां देखी कवर का यह फुरा बनाए जाए था आप यहांते कवर भी कच्छेश कर सकते है साज जी भी हो वाई किस सब्सक्राइब आखा यह स्पिकर कैसे दे रहे भाई? सेसू क्वा? सेसू क्वा? सेसू सेसू स्पिकर मिल रहे हैं अगर आपको यह स्पिकर पसंदाता तो आप ले सकते हैं तो यह बहुत फिर्मस वादर डहर दन्सीक्स सब्सक्राइब ओले और देखिए यह वी लेक्ट्रॉनिक डिवाइज मिल रहे हैं तो हम देखते हैं आपर क्या मिल रहा है यह देखिए यहां पर भी है यह अगयों अपर कैसे दे रहे हैं तो यह देखिए 30 रुपीज का यहां पर केबल दे रहे हैं और अभी हम जा रहे हैं आगे हैं यूटुब ब्लाग किस चैनल पर आएगी है स्रीधरम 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 यूट्यूब पर आयागा है कि आली स्रीधरम जालना एक मिनट तो भाइया मेरे चैनल का नाम पूछ रहे हैं तो मैं इंको अपने चैनल का नाम बता रहा हूं डालो जो तो यह स्टेंडर वर्फी के नीचे अगर यह बहिया कि पास आप आते हैं करूल बाग गफार मार्केट की तरफ आप इंसे यह कैप्रीज और यह करता है यह भी है तो अब इसको पर्चेस कर सकते हैं ठीक शहर पर drawings गळए प्रेम अन्कल है तो आभ इन्सें पर्चेस कर मना बताया मैंने इनको अपने यूट्प चनल का नाम बता दिया तो अभी हम गफार मार्केट में है और गफार मार्केट एक्स्प्लोर कर रहे हैं और अभी हम गये थे लेक्ट्रोनिक मार्केट में गए तो वहाँ पर इतना कुछ पसंद नहीं आया और सब लोग प्रोड़क्स वहां मिल रहे थे तो इसलिए में आपको सचेस्ट करूँगा कि आप यह सब जगह कारें अगर पर चेस करते हैं तो थोड़ा समझ के पर्चेस करेगा इंड कॉछी को देखते वह पर्चेस करियेगा क्योंकि कॉलिटी में लो सकता आपको यहां पर यहां पर आप देखियों से सारे क्लोस के कफार मार्केट में भी मैं हूं तो यहां पर सारे क्लोसी मुझे दिख रहे हैं तो यह दिखें यहां पर यह स्टैचूस दे रहे हैं तो आप यह सब कैसे दे रहे हैं भाईया यह सब मिल्तिक है यह देखें देड़ सुरुपे कर रहे हैं यहां से बना जाता है यह देखें हा तो यह भाईया हमेसा यहां लगाते हैं अंकल जी तो अब यह डेकोरेशन के से लिए यूज कर सकते हैं बहुत ही सुन्दा लग रहा है तो अभी हम कफार मार्केट से बाहर जा रहे हैं और मुझे नॉर्मल ही मार्केट लगाई है तो डैली के कॉनाचट फ्लेश में एक बास ऑस्टी बाई का आइस्क्रीम खायता और मुझे बहुत अच्छा लगा था उस तकाइम का आइस्क्रीम और इस वाभी जब मैं करोल बाग आया हूँ तो यहां पर मुझे शॉपसी बात अधर अशुछ फ्लेशन का तो मैंने भी यहाँ पर एक बार करूल बाग में यह सोफ्िवाइ का एस्क्रिम लिया है अब ग़िमी का टाइम है तो बहुत अच्छा लग रहा है तो दिख्थे हैं यह यह फ्लेवर कैसा है आग अगर आप बहुत ज्यादा एस्क्रिम पसंद करते हैं और आप डेली आते हैं तो जरूर यहां पर सौप्टी बई का एस्क्रिम खाएगा आपको बहुत अच्छा तेश लगेगा तो यहां पर हमने एस्क्रिम खाया मैंने यहां के एस्क्रिम फर्स टाइम कॉनड प्लेस पे खायते हैं और यहां पर मैं करोल बाग में खाया मुझे बहुत ही अच्छा लगा और बहुत तेज हमारे एस्क्रिम फिगल रही थी और जिसे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि डैली में कितनी ज्यादा गर्मी पड़ रही है कि फाइनली मैं गफार मार्केट पुरा गुम लिया और अब मैं अपने इस ब्लॉग की एंडिंग कर रहा हूं और मिलेंगे आपको इस दुसरे ब्लॉग में तब तक के लिए मुझे दीजिए जाज़त आप सभी क्या असिरवाद की कामना करता हूं मैं स्रीदा अगर आप पर लाइक सब्सक्राइब से जरूर करें और आप सबको बैबाए